Best premium power bank. एक चीज ध्यान से सुनो, एक से दो हजार के बजट में जितनी भी power banks आती हैं सब में नॉर्मल चार्जिंग आपको देखने को मिलती है अप टू 18-20 वॉट। बट जैसे ही बजट आप बढ़ाते हो तो फास्ट चार्जिंग आपको देखने को मिलती है 45-65 वॉट की। 15 से ज्यादा डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स को साइड बाय साइड कंपेयर करने के बाद मैं आपको चार बेस्ट मॉडल बताऊंगा 2000 से लेके साढ़े चार हजार के बजट में, जिनको आप डायरेक्टली कंसीडर कर सकते हो बेस्ड ऑन योर चॉइस। 2000 अगर आपका बजट है और आपको best power bank चाहिए तब फिर Redmi 20000 mAh को कंसीडर कर लो। 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग है, 12 लेयर सर्किट प्रोटेक्शन आपको देखने को मिल जाती है, डुअल इनपुट मिल जाता है, डुअल आउटपुट मिल जाता है। डुअल इनपुट में micro USB and type C है, डुअल आउटपुट में दोनों यूएसबी है, यूनिवर्सल कंपेटेबिलिटी है, 6 मंथ की वारंटी है, 4.2 स्टार रेटेड, अड़तीस हजार से ज्यादा रेटिंग्स है। 2000 के बजट में बेस्ट चॉइस है, डेफिनेटली कंसीडर कर लेना। ऑलमोस्ट सिमिलर स्पेसिफिकेशन के साथ M I three I twenty thousand भी देखने को मिल जाती है, उसको भी कंसीडर कर लेना। अगर टाइप सी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट चाहिए तो एम्ब्रेन 20,000 को जरूर कंसीडर करना, इसमें आपको वो ऑप्शन देखने को मिलता है। 3000 के बजट में आपको अर्बन 20,000 mAh देखने को मिल जाती है। सबसे अच्छी बात है कि इसमें 45 वॉट की टू वे फास्ट चार्जिंग है, 12 लेयर की सर्किट प्रोटेक्शन मिल जाती है और अप टू 50% चार्ज करने में ना इसको 30 मिनट लगता है। नॉर्मल power bank को 5 से 6 घंटा लगता है मान के चलो। डुअल इनपुट मिल जाते हैं micro USB and type C, dual output भी देखने को मिल जाते हैं micro USB and type C. Laptop को भी चार्ज कर पाओगे बट रिकमेंडेड नहीं है क्योंकि बहुत लंबा चार्ज नहीं कर पाएगा। लाइट वेट है, पॉकेट साइज्ड है ये, एलईडी इंडिकेटर मिल जाता है, बीआईएस सर्टिफाइड है, 6 मंथ की वारंटी है, 4 स्टार रेटेड है, 11,000 से ज्यादा रेटिंग्स है, 3000 के बजट में बेस्ट चॉइस है, जरूर कंसीडर करना। सिमिलर रेंज में सिमिलर फीचर के साथ ड्यूरासेल 20,000 भी देखने को मिल जाती है, उसको भी कंसीडर करना, बट उसकी फास्ट चार्जिंग इतनी फास्ट नहीं है। नेक्स्ट आती है 4400 में आपको मिलती है अर्बन का 2700 mAh वाला मॉडल। अभी इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें 65 वॉट की two way fast charging support करता है, 12 लेयर की सर्किट प्रोटेक्शन है, 50% चार्ज होने में इसको 30 मिनट लगता है और सत्ताईस हजार एम एच की बैटरी है, बहुत ज्यादा इनफ है। डुअल इनपुट के लिए micro USB and type C आपको देखने को मिल जाता है, ट्रिपल आउटपुट है, दो यूएसबी एंड टाइप सी। ये भी लैपटॉप चार्जिंग को सपोर्ट करता है, लैपटॉप को बहुत आराम से चार्ज कर पाओगे। लाइट वेट है, प्रीमियम डिजाइन है, LED indicator and BIS certified है, 6 मंथ की वारंटी है, 4 स्टार रेटेड है, 11,000 से ज्यादा रेटिंग्स है, 4399 बजट है, one of the best power bank है जिसको आपने कंसीडर करना चाहिए। लैपटॉप भी बहुत आराम से चार्ज कर पाओगे इंक्लूडिंग बाकी सारे डिवाइसेस। साढ़े चार हजार के बजट में आपको पावर बीस देखने को मिलता है। एम्ब्रेन 50,000 mAh की बात कर रहा हूं मैं, इसमें आपको 50,000 mAh की बहुत बड़ी बैटरी देखने को मिलती है, वेट भी इसका ज्यादा है उसके हिसाब से, बट 20 वॉट की टू वे फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है जो कि कम है। मल्टी लेयर प्रोटेक्शन इसमें भी देखने को मिल जाती है, टाइप सी इनपुट है, ट्रिपल आउटपुट आपको देखने को मिल जाते हैं, लो चार्जिंग अडेप्टेबिलिटी है और मेटेलिक बॉडी है, बीआईएस सर्टिफाइड है, 6 मंथ की वारंटी है, 4 स्टार रेटेड है, 553 से ज्यादा रेटिंग्स है, 4449 में अच्छा प्रोडक्ट है, बहुत बड़ी बैटरी के साथ। अभी भी कंफ्यूजन है, अगर आपको बहुत बड़ी बैटरी चाहिए तो एम्ब्रेन 50,000 mAh को ले लो, बट बहुत हैवी होगी, उस चीज का ध्यान रखना। लैपटॉप वगैरह भी चार्ज कर रहा है, साढ़े चार हजार के बजट में अर्बन 27,000 को कंसीडर करो, फास्ट चार्जिंग के साथ आती है, डेफिनेटली वर्थ है इस बजट में। 3000 के बजट में urban 20,000 45 watt charging capacity के साथ one of the trusted choice है जिसको आपने कंसीडर करना ही चाहिए। इसी बजट में ड्यूरासेल 20,000 में मिलती है, उसको भी कंसीडर कर सकते हो। और 2000 के बजट में Redmi twenty thousand, M I three I twenty thousand, इन दोनों में से कोई भी एक कंसीडर कर लो।